देखिए, जिस भी साधक ने नाम जप का वास्तविक स्वरूप जाना है, वे निसंदेह वो अपनी परम गति को प्राप्त हुआ है, अंतिम समय में अपनी परम गति को प्राप्त हुआ है। अब ये चीज़ जानना बहुत आवश्यक हो जाता है प्रत्येक साधक को कि जो वास्तविक स्वरूप है वे क्या है। देखिए, परमात्मा को जैसे भगवान भी कहा जाता है, ईश्वर कहा जाता है, अन्य कई सारे नाम है। देखिए, उसे किस प्रकार से पकड़ा जा सकता है, अर्थात तो वे सिर्फ और सिर्फ अपने नाम द्वारा, उनके नाम द्वारा ही उसको पकड़ा जा सकता है। इसलिए कहा जाता है नाम जप को प्रतिपल किया जाना चाहिए, प्रभु को प्रतिपल याद याद किया जाना चाहिए, चाहे वे नाम किसी भी का हो, चाहे आप राम कहो, चाहे कृष्ण कहो, राधा कहो, कोई भी कहो, लेकिन उसको पकड़ना बहुत आवश्यक है। अगर ये चीज़ निरंतरता से एक साधक अपने जीवन में उतार लेता है तो इसका सबसे बड़ा फायदा ये होता है कि वे धीरे धीरे करके अपने जीवन में उसके अंश को उतारने लगता है। अब जैसे ही वे उसके घट में विराजमान हो जाता है, घट कहा गया है यहाँ पर हृदय स्थल को। देखिए, प्रभु का जो निवास स्थान होता है वो होता है उसका हृदय स्थल। एक साधक का हृदय स्थल ही होता है जहाँ पर ईश्वर निवास करता है। जिसका हृदय स्थल जितना शुद्ध होता है, विराजमान यानी परमात्मा वहीं स्थित रहता है। इसका मतलब जाने कि इसकी स्थिति क्या होती है। उस साधक की पर, उसकी वाणी में शुद्धता होगी, उसके व्यवहार, उसके चरित्र में शुद्धता होगी। इसके अलावा उसके चरित्र, उसके विचारों में किसी भी प्रकार की अशुद्धता नहीं होगी। वे हर समय शुद्ध विचार द्वारा युक्त रहेगा और ईश्वर के बारे में तत्पर रहेगा, उन्हीं के बारे में विचार करेगा। अब देखिए इसको कैसे जाना जाए। देखिए ये किस प्रकार से होने वाला, इस प्रक्रिया को मैं समझाता हूँ आपको थोड़ा विशेष रूप से सभी साधक जाने। देखिए, प्रत्येक व्यक्ति कर सकता है इसको, चाहे वे बच्चा हो, युवा व्यक्ति हो, चाहे गृहस्थ जीवन में हो, चाहे बूढ़े महिला, कोई भी हो, इस चीज को आवश्यक रूप से जाने। जब एक साधक यानी एक भक्त मंदिर में जाता है तो वे क्या करता है, दोनों हाथ फैला लेता है प्रभु के सामने, ईश्वर के सामने खड़े कर लेता है। और इसका मतलब ये होता है कि वे शरणागति अपनी, अब प्रभु की शरणागति हो चुका है, यानी कि मतलब सरेंडर हो चुका है। अब ईश्वर ही उसके कर्ता धर्ता है, यानी ईश्वर ही अब उसके कर्ता धर्ता है। इसका मतलब अब जैसी भी परिस्थितियां बनेगी, अब जैसे भी कार्य उसके जीवन में होने वाले, वे ईश्वर की ही कृपा से होंगे। इस प्रकार के प्रत्येक साधक को अपने जीवन में ये प्रक्रियाएं उत्पन्न करनी चाहिए कि प्रभु को हाथ जोड़ के निवेदन करें, हाथ खड़े करके उन उनके प्रति शरणागति समर्पित कर दे अपने आप को कि हे प्रभु, अब जितने भी कार्य हमारे जीवन में हो रहे, अब हमसे नहीं हो रहा, अब हम जित-, हमने अपना स्वयं का हंड्रेड इन वन परसेंट दे लिया, मगर ये कार्य में, कार्य करने में हम समर्थ नहीं है। सिर्फ और सिर्फ समर्थशाली कौन है? परमात्मा यानी भगवान, जिसको राम कहते हैं, कृष्ण कहते हैं, राधा, हनुमान, जो भी परमात्मा का बहुत बड़ा स्वरूप है। अगर स्वरूप में पूछते हैं तो भी बहुत बड़ा है। देखिए किस प्रकार से प्रभु श्री राम बहुत बड़ा रूप धारण कर सकते हैं, उसी प्रकार से कृष्ण भगवान ने भी एक रूप, महास्वरूप धारण किया था। महाभारत के युद्ध में अर्जुन को दिखाया था। वह स्वरूप बहुत ही दुर्लभ होता है, बहुत ही कम भक्तों को वह स्वरूप दिखाया था प्रभु ने। और ये अर्जुन को बिल्कुल सुलभ हो गया था क्योंकि वे उनके मित्र थे, और क्योंकि सबसे बड़ा उद्देश्य था कि कलयुग के नींव की रचना करनी थी, उसके आधार को रखना था। अब नाम का सबसे बड़ा, नाम का जो मूल तत्व है उसको पकड़ना पड़ेगा प्रत्येक साधक को। ये चीज आपको ध्यान रखनी पड़ेगी। देखिए, सभी साधकों से अनुरोध है कि आप अपने जीवन में निरंतरता से नाम जप की एक नई सीढ़ी को रचने शुरू, शुरू हो जाए आज से ही। अब इसका सबसे प्रथम पड़ाव जो होता है, इसको सर्वप्रथम किस प्रकार से करना है ये भी मैं समझाता हूँ। आप क्या करें, जो भी आप सुनते हैं, बच्चे हैं, कोई भी बूढ़ा बुजुर्ग, आप इस चीज़ को जरूर ध्यान दें कि सर्वप्रथम एक संख्या को निर्धारित करके रखें। एक संख्या को निर्धारित करके रखें, जैसे कि आज आपको पाँच हजार नाम का जप करना ही है, उसको लिख के रख ले एक कागज में। जैसे एक, एक कागज को फाड़ के आपने अपने हाथ पे लिया और उस पर लिख दिया आपने क्या, पाँच हजार। अब पाँच हजार उसको आप बारंबार अपने सामने रखें कि आ, ये संख्या आपको पूरी करनी है। आप उस दिन पूरा दिन आपको लगेगा वह संख्या पूरी आप कर देंगे। जैसे तैसे करते रात्रि के अंतिम पहर तक वह संख्या हंड्रेड एंड वन परसेंट पूरी होके रहेगी। अब इस प्रकार आप छः सात दिन इसी प्रकार करते रहे पाँच, उसके पश्चात आपको वह संख्या दस हजार कर देनी है। इस प्रकार आप चलते रहें, दस हजार को आप बीस तीस दिनों तक, महीने भर तक करते रहे। ये संख्या, इसका सबसे बड़ा कार्य ये होगा कि ये एक साधक के भीतर अनुशासन बनाए रखेगी, अनुशासन को पनपाएगी, यानी अंदर से विकसित होगा अनुशासन। अब एक साधक के भीतर अगर अनुशासन विकसित हो जाता है तो क्या करता है कि उसके अभ्यास करने में रुचि और निरंतरता से बढ़ती रहती है। रुचि जैसे बढ़ती रहेगी वैसे ही संख्या भी बढ़ती रहेगी और प्रभु के प्रति समर्पण भाव और विकसित होगा और भीतर भाव बहुत शुद्ध विचार उत्पन्न होते रहेंगे। व्यवहारिक जीवन में कई प्रकार के बदलाव होते रहेंगे। चरित्र में बहुत बड़ा बदलाव हो जाएगा, वाणी में, विचारों में, और आंतरिक जो भी विकार है वे खत्म होकर और इतने सुंदर और इतने नैतिक गुण आपके भीतर विकसित होने लगेंगे जिसकी आपने कल्पना नहीं की होगी। देखिए, सिर्फ और सिर्फ नाम के द्वारा ईश्वर को पकड़ना संभव हो सकता है, और कोई भी मार्ग अपनाए आप नहीं कर सकते, बिल्कुल नहीं कर सकते। इसका स्पष्ट वर्णन भी हुआ है कि कोई साधक अगर मुझको ध्यान के द्वारा पकड़ना चाहता है, कोई मुझको और काफ़ी योग द्वारा, अपने ज्ञान द्वारा भी मुझे पकड़ना चाहता है, तो मैं उसको दुर्लभ हूँ, काफ़ी दुर्लभ। अगर कोई मुझको सीधा और सीधा प्रेम के द्वारा पुकारता है, अपने करुणशील ने करुणाशील आंसू द्वारा मुझको भजता है, पुकार लेता है, अपने भजनों द्वारा पुकारते हुए उसके आंसू आने लग जाते हैं प्रभु को, तो ऐसे साधुकों के लिए बहुत ही सुलभ हो जाता है कि ईश्वर तुरंत प्रकट होते हैं। इसका सबसे अच्छा उदाहरण होता है कि एक भक्त हैं अगर सूरदास जी, वे जब भी अपने काव्य गाते थे, काव्य पंक्तियाँ गाते थे प्रभु के प्रति, कृष्ण श्री कृष्ण के प्रति, तो कभी-कभी क्या होता था कि बहुत ही मग्न हो जाते थे भजनों में, तो आंसू आने लग जाते थे। ऐसी स्थिति में कि तो चले आ जाते थे श्री कृष्ण, उनको पता भी नहीं रहता था कि श्री कृष्ण और राधा जी उनके समक्ष रहते थे, मगर वे आंखों से देख नहीं पाते थे, इसलिए उनको इस चीज़ का आभास नहीं होता था। लेकिन ये बिल्कुल सत्य घटना है। इसलिए आपको निरंतरता से इस मार्ग पर इस चीज़ का बहुत ही गहराई से विश्वास लाना होगा स्वयं के ऊपर। अब जब तक आपको उस नाम के प्रति विश्वास जागृत नहीं होगा, तब तक आपको इस चीज़ का विश्वास नहीं होगा कि ये नाम किसी प्रकार से चमत्कारिक है। अब नाम का बहुत ही बड़ा चमत्कार होता है जीवन में। क्या होता है, अगर विशेष तौर पे, विशेष तौर पर अगर किसी ने गुरु को धारण कर रखा है, गुरु के द्वारा, मुख द्वारा, उनके द्वारा गुरु मंत्र कहा है रखा है, एक शिष्य को बता रखा है, तो वो बहुत उत्तम होता है। इसका सीधा सीधा मतलब ये है कि आपके ऊपर ईश्वर की कृपा हो चुकी है। गुरु मिलना यानी ईश्वर की कृपा हो जाना, यानी आपको मुक्ति का द्वार मिल गया। गुरु मिलना मतलब ईश्वर का द्वार मिल जाना। इसलिए आपके द्वारा अगर गुरु मंत्र धारण किया हो तो निरंतरता से उस गुरु मंत्र का उच्चारण करते रहे और संख्या बढ़ाते रहे। गुरु के द्वारा स्पष्ट रूप से कहा जाता है कि गुरु मंत्र से हर प्रकार की चीज मिल सकती है।
हर प्रकार की उन्नति मिल सकती है इस संसार में। यहाँ तक कि सुलभ है परमात्मा को पाना अब सुलभ है, बिल्कुल सुलभ। इसलिए निरंतरता से नाम का सुमरण करना आवश्यक है। प्रभु के नाम का सुमरण करें निरंतरता से। अगर प्रभु के नाम का सुमरण आपने निरंतरता से कर लिया तो क्या होगा कि जहाँ पर बहुत लंबा गैप आ रखा है, गैप का मतलब कि हाँ बहुत दूरी आपको लग रही है कि ईश्वर और शिष्य के वो एक भक्त और भगवान के बीच में आपको जो दूरी दिख रही है वे धीरे धीरे कम होती रहेगी। जैसे जैसे आप नाम में रुचि रखेंगे, गुरु के गुरु मंत्र में बहुत रुचि रखने लगेंगे, तो क्या ये दूरी कम होती रहेगी, ये गैप धीरे धीरे कम होता रहेगा और एक दिन ऐसा आएगा कि धीरे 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 एकदम मिल जाएंगे और इसमें अंतर खत्म हो जाएगा, यानी दोनों एक समान हो जाएंगे। इस चीज़ को आपको याद रखना, निरंतरता से प्रभु की स्मरण करते हैं रहे और नाम की एक संख्या बनाकर उस पर दृढ़ विश्वास के साथ चले। आपको ये विश्वास रखना होगा कि नहीं, इससे अब हर प्रक्रिया होने वाली, आपके जीवन में बड़े बड़े चमत्कार होने वाले, आपके जीवन में जो अटके हुए कार्य कई लंबे वर्षों से वे अब सिद्ध होने वाले। ये विश्वास आपको ला अब स्वयं के ऊपर रखना पड़ेगा। थोड़ा इस धैर्य का काम है, लेकिन करना जरूर पड़ेगा। देखिए आपको ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर हमें बताएं, और इस पर यानी राम जप पर अगर आपको किसी प्रकार की रुचि है आप ज़रूर कमेंट के माध्यम से हमें संपर्क करें। प्रत्येक साधक का प्रत्येक साधक का मैं बहुत ही गहराई से आ, उनका जो कमेंट होता है मैं पढ़ता हूँ, वो बहुत ही अच्छा लगता है, यानी जानकारी पूर्वक लगता है, तो उस पर मैं सीधा वीडियो बनाता हूँ। और आज के बाद यानी इस वीडियो के पश्चात मेरा जितने भी वीडियो होंगे वो फेस वीडियो ही अपलोड होंगे। इसी प्रकार के मैं वीडियो बनाऊंगा और किसी भी प्रकार की मैं इसमें विशेष रूप से एडिशन नहीं करूंगा और सीधा और सरल मार्ग में बनाना चाहता हूं इस चीज़ को, यानी इस चैनल को और बिल्कुल सीधा करना चाहता हूं। यानी आपको मैं बिल्कुल फेस टू फेस मिलकर ये चीज़ें बताना चाहता हूँ। काफ़ी सारे ग्रंथ पढ़कर और आप लगता है कि कहाँ कहाँ पर चीज़ को सुधारा जा सकता हो, कितना सरल हो सके उसको सरल यानी बिल्कुल सरल करके आपके द्वारा आपको मैं प्रस्तुत करूंगा। काफ़ी चीज़ें ऐसी है, इसलिए निरंतरता से आपको नाम जप करना है। और भागवत का एक बहुत ही मूल रूप है जो मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगा, यानी उसका सार एक बिल्कुल एक लाइन में आपको मैं बता दूंगा किस चीज़ को आपको करना ऐसा है। देखिए ये अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आत्मा का सफ़र जुड़े रहें हमारे चैनल के साथ। ऐसी बहुत सी जानकारी है जो मैं आपको बताना चाहता हूँ और काफ़ी चीज़ें हैं जो मैंने अपनी वीडियो में काफ़ी चीज़ें बताई हुई है। आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आत्मा का सफ़र मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक के लिए जय श्री हरि, ओम नमो देव वासुदेवाय।